वेल, आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज आप लोग कमेंट सेक्शन में ये सवाल कई बार पूछ चुके हैं कि अगर आपकी share market से या फिर क्रिप्टो मार्केट से income आ रही है तो आपको उस पर कितना Tax लगेगा, कितना Tax देना होगा। वेल, आपको कितना Tax देना होगा, लगेगा या नहीं लगेगा, या आप किस तरीके से अपने Tax को बचा सकते हैं, ये कई सारे सवाल अगर आपके मन में चल रहे हैं तो इस वीडियो में मेरा प्रयास रहेगा कि स्टेप बाय स्टेप आपके सारे सवालों का जवाब देने की मैं कोशिश करूं। वेल, आपको आंसर्स मिलने वाले हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा एंड डेफिनेटली बहुत सारे लोगों का और भी यही सवाल हो सकता है जो आपके दिमाग में आज चल रहा था, तो इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं जिससे लोगों तक भी क्लैरिटी पहुंचे। सो हम स्टेप बाय स्टेप शुरू करेंगे। हम Tax की बात करते हैं। देखो, कुछ लोगों को ना Tax से डर लगता है कि यार Tax देना पड़ेगा, हमने income कमाई उस पर हमें पैसा चुकाना होगा, हमें सरकार को पैसा देना है। बहुत सारे सवाल आपके हो सकते हैं। Well, before I start this video मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट बताना चाहूँगा। जब मुझे थोड़ी सी अच्छी income आने लग गई, थोड़ी सी अच्छी मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि उसके बाद ही आप Tax देते हो। जब आपको नॉमिनल मान लो आप चालीस पचास हज़ार रुपये महीना कमाते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि आपको पता है कि पाँच लाख तक तो आपको Tax देना ही नहीं है। बट जब आप अच्छा पैसा कमाने लग जाते हो, you need to pay taxes. तो मैंने अपने से एक सीनियर व्यक्ति जो बिजनेस में मुझसे सीनियर थे, मैंने उनसे पूछा कि यार अब इस Tax को किस तरीके से हम सेव कर सकते हैं, कैसे प्लान कर सकते हैं। तो मैं काफ़ी ज़्यादा चिंतित था कि अब Tax देना पड़ रहा है, मतलब हमारा income में से कुछ हिस्सा जाएगा सरकार को। सो, जब मैं इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा वरीड था, उन्होंने एक बात बोली जो मुझे आज तक याद है। सो, मैं आपको वो बताना चाहूँगा। उन्होंने मुझे बोला कि पुष्कर, Tax देना बहुत अच्छी बात है। आज तू बोल रहा है तेरे को इतना Tax देना है, मैं कहता हूँ तेरे को इससे कई गुना ज़्यादा देना पड़े। ऊपर वाले से प्रार्थना कर कि तुझे ऐसा बनाए कि तू कई ज़्यादा Tax दे, क्योंकि Tax कौन देता है? जो कमाता है। जो कमा ही नहीं रहा, जिसका कोई बिजनेस ही नहीं, जिसकी कोई income ही नहीं, वो Tax क्यों देगा? सो, अब अगर आपके दिमाग में ये चीज़ चल रही है कि मुझे Tax देना पड़ेगा, ओ मुझे Tax देना पड़ेगा, आप इस चीज़ के लिए वरिड हो, तो मैं बोलूँगा भगवान करे आप में से हर इंसान को सौ सौ करोड़ रुपए Tax देना पड़े कम से कम, उससे ज़्यादा आप दें। तो ये तो हो गई खैर एक इंसिडेंट वाली बात जो मैंने आपसे शेयर करी। देखिए Tax, पहले तो Tax को समझेंगे हम, share market और क्रिप्टो पे क्या Tax लगेगा मैं आपको बताऊंगा, दोनों पे अलग अलग taxation है, उसे हम समझेंगे। जब हम Tax की बात करते हैं, दो तरीके से आपसे गवर्नमेंट Tax चार्ज करती है जनरली। एक होता है डायरेक्ट Tax. अब ये डायरेक्ट Tax क्या है, जैसे आप income Tax भरते हो, सो आप डायरेक्ट Tax भर रहे हो, बट इनडायरेक्ट Tax आप में से हर व्यक्ति देता ही देता है। मैं कहता हूं जो इंसान सांस ले रहा है वो Tax दे रहा है। आप कहोगे कैसे यार, मैंने तो कोई Tax नहीं दिया सरकार को। आप अभी अगर इस वीडियो को किसी मोबाइल फ़ोन में देख रहे हैं, कंप्यूटर पे देख रहे हैं, अगर आपने उसे खरीदा होगा तब भी आपने Tax दिया है। आज आप अपने घर पे एक बिस्किट का पैकेट भी लेकर आते हो, चाहे ब्रेड का पैकेट लेकर आते हो, चाहे आप बटर लेकर आते हो, चाहे आप मिल्क लेकर आते हो, हर चीज़ पर Tax लगा हुआ होता है। तो इनडायरेक्टली तो आप Tax देते ही हो। अब डायरेक्टली जब आप Tax देते हो जब आपकी income बनती है। सो अब विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम स्ट्रेट अवे बात करेंगे कि share market और cryptocurrency के ऊपर अगर आपको income आ रही है दोनों मार्केट से तो आपको क्या Tax लगता है।
यहाँ पे एक चीज मैं आपको बता दूं, जो मैं आपको बताऊंगा इसे आप समझिएगा, बट आपको एक चीज समझनी है कि आपके Tax के ब्रैकेट्स होते हैं, मैं उनको ब्रैकेट्स के ऊपर भी क्लैरिटी आपको दूंगा। तो यहाँ पे हम share market और क्रिप्टो मार्केट की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे समझते हैं। देखिए, आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं। आज आपने share market में इन्वेस्टमेंट करना शुरू किया, आपने किसी भी कंपनी, फॉर एग्जांपल आपने दो महीने पहले वोडाफोन का शेयर खरीदा था। अब दो महीने पहले वोडाफोन का शेयर आपने छह रुपए पे खरीदा, अभी आपने आज देखा यार बारह रुपए हो गया, तो आपका छह रुपए बारह रुपए हो गया, मतलब आपने देखा कि आपका पैसा डबल हो गया। अब किसी ने अगर एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया था तो एक लाख रुपए दो लाख रुपए हो गए। अब अगर आपने शेयर्स बेच दिए तो आपको नेट प्रॉफिट कितना हुआ? आपको हमेशा Tax प्रॉफिट पे लगता है, राइट? तो आपने एक लाख रुपए का प्रॉफिट बनाया, तो अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि मेरे को Tax कितना देना पड़ेगा, राइट? यहां पे ये चीज को समझना है। अभी मैं share market की बात कर रहा हूं फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड अभी मैं बात कर रहा हूं इक्विटी की। इक्विटी का मतलब होता है कि शेयर्स, शेयर्स खरीदना। सो, अगर आपने दो महीने पहले कोई शेयर खरीदा और उसे आपने दो महीने बाद बेच दिया, उस पर आपकी जो भी income हुई तो वो लॉन्ग टर्म में कंसीडर नहीं होगी। लॉन्ग टर्म वही है जो एक साल से ऊपर आपने होल्ड किया। अगर आपने एक साल से कम के टाइम में, मान लीजिए दो महीने का मैं एग्जांपल ले रहा हूं, दो महीने में आपकी कुछ भी income हुई और उसे आपने बेच दिया शेयर को, तो आपको पंद्रह परसेंट का Tax देना पड़ेगा। इसे हम बोलते हैं short term capital gain tax. ये आपको शेयर्स पर देना पड़ा। अगर आपने किसी शेयर को, फॉर एग्जांपल आपने एशियन पेंट्स का शेयर खरीदा या आपने टाटा मोटर्स का शेयर खरीदा, एक साल पहले खरीदा था, अब आपने उसे बेच दिया, अब एक साल से अगर ऊपर टाइम हो गया तो आपको जो भी आपका नेट प्रॉफिट होगा, एग्जांपल हम मान के चल रहे हैं कि आपका एक लाख रुपए का ही प्रॉफिट हुआ किसी और इक्विटी में, तो आपको टेन परसेंट के हिसाब से शेयर के ऊपर आपको long term capital gain tax देना होगा। यहां पर एक चीज इंपॉर्टेंट ये भी है कि अगर आपका जो long term capital गेन बन रहा है वो एक लाख से कम है तो वो एग्जेम्पशन में जाएगा। एक लाख तक आपको कोई Tax नहीं पे करना, एक लाख से ऊपर प्रॉफिट होता है तब आपको टेन परसेंट के स्लैब के अकॉर्डिंग आपको Tax पे करना पड़ेगा। बट जब हम क्रिप्टो की बात कर रहे हैं तो चीजें थोड़ी सी अलग हैं, उसे समझ लेते हैं। अगर आपने मान लीजिए किसी कॉइन में इन्वेस्टमेंट करा, मान लेते हैं bitcoin में आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ था और आपने उसे दो साल तक होल्ड किया और वहां पर भी आपका पैसा डबल हो गया, मान लेते हैं एक लाख रुपए दो लाख रुपए हो गया, what ever the amount is, तो अगर आपका पैसा बढ़ गया, डबल हो गया, ट्रिपल हो गया, कितना भी पैसा हो गया, जो भी आपको प्रॉफिट हुआ है उसके ऊपर आपको ट्वेंटी परसेंट का Tax देना पड़ेगा अगर आपने दो साल से ज्यादा उसे होल्ड किया है तो। अब आप बोलेंगे सर शेयर्स में टेन परसेंट और वहां पे ट्वेंटी परसेंट क्यों? और एक और चीज देखिए, मैंने बोला शेयर्स में एक साल से ज्यादा होल्ड करेंगे तो लॉन्ग टर्म लगेगा, एक साल से कम पंद्रह परसेंट है, एक साल से ज्यादा दस परसेंट है, बट वहां पे दो साल से ज्यादा उसे हम लॉन्ग टर्म कंसीडर कर रहे हैं और वो शेयर से डबल है, ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से आपको Tax देना है। तो ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से क्यों देना है भाई? यहाँ पे जब आप शेयर्स खरीदते हो तो आपको एक Tax पे करना होता है जिसे हम बोलते हैं एस टी T, security transaction tax. बहुत नॉमिनल होता है ये। मान लेते हैं अगर आप पचास हज़ार के शेयर खरीदते हो तो आप पचास रुपए का एस टी टी पे करते हो। जब भी आप किसी एसेट को खरीदते हुए सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन Tax पे कर रहे हो सरकार को, तो वहाँ पे उस एसेट के ऊपर अगर आपको long term capital gain tax लगेगा तो वो एक साल के ऊपर वैलिड होगा और वो सिर्फ आपको टेन परसेंट पे करना है। बट जहाँ पर आपको एस टी टी नहीं लगता, क्योंकि क्रिप्टो की मार्केट अनरेगुलेटेड मार्केट है, कोई लॉ नहीं है इसके ऊपर, तो एस टी टी वहाँ पर अभी तक नहीं लगता है। क्योंकि आप एस टी टी यहाँ पर पे नहीं करते तो आपको पहली बात तो दो साल के ऊपर ही long term capital gain tax माना जाएगा, वो भी ट्वेंटी परसेंट। अब अगर दो साल से कम है तो आपने डॉज कॉइन में इन्वेस्ट किया, पैसा डबल हो गया या कुछ भी हुआ, आपका जो प्रॉफिट है उसके ऊपर आपको थर्टी परसेंट का Tax देना पड़ेगा। आपका short term capital gain tax माना जाएगा ये। तो शॉर्ट टर्म के अंदर आपको जो कैपिटल पे गेन हुआ है उसके ऊपर जो आप Tax देते हैं उसे हम short term capital gain tax कहते हैं, थर्टी परसेंट का Tax लगेगा। सो, अब आप कहेंगे यार मैंने अभी कमाया, मान लेते हैं एक लाख रुपए कमाया, तो मुझे तीस हज़ार रुपये देना पड़ेगा। द आंसर इज येस, आपको तीस हज़ार देना पड़ेगा। बट कब? आपको तब देना पड़ेगा जब मैंने बोला था स्लैब में आप आते हैं तो। तो अगर आपकी Income जीरो से लेके पाँच लाख रुपए है साल की, तो भैया आप कोई Tax देते ही नहीं हो यार। <laughs> अभी अगर आप income Tax फाइल करेंगे, किसी प्रोफेशनल चार्टेड अकाउंटेंट के पास जाएँगे तो आपको बताएगा पाँच लाख तक की Income है, not to worry, so you are not paying any tax as of now. और अगर आपकी पाँच लाख से लेकर दस लाख तक की Income है तो आप ट्वेंटी परसेंट के स्लैब में आते हो। और जब आपकी दस लाख से ऊपर की Income होती है तब आप थर्टी परसेंट के स्लैब में आते हो। तो मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ कि अगर आप थर्टी परसेंट से ऊपर के स्लैब में आते हो तो आप थर्टी परसेंट की Income दोगे, अदरवाइज आपका स्लैब के अकॉर्डिंग आपको Tax लगेगा। अब एक और चीज़ की बात करते हैं सर, ये तो हुई आपने बताया कि हमने लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म में किसी चीज़ को होल्ड करके रखा, वहाँ पे हमने इस हिसाब से taxation दिया। बट अब हम बात करते हैं अगर आप इंट्राडे से पैसा कमा रहे हो या आप ट्रेडिंग कर रहे हो, चाहे आप, आप शेयर्स में ट्रेडिंग कर रहे हो चाहे आप क्रिप्टो में ट्रेडिंग कर रहे हो, यहाँ पे कितना Tax लगेगा। पहली बात तो जब आप ट्रेड करते हो it is considered to be a business, यहाँ पे आपकी ये बिजनेस Income कंसीडर होती है। तो जो बिजनेस Income पे Tax लगता है वो आपको लगेगा। अगर आप इंडिविजुअल हो एंड मैं मान के चल रहा हूँ कि आपका स्लैब टेन लाख से ऊपर का है तो आपको थर्टी परसेंट या फिर एज पर योर स्लैब आपको Tax देना पड़ेगा। सिमिलरली क्रिप्टो के अंदर थर्टी परसेंट या एज पर योर स्लैब आपको Tax देना पड़ेगा। अगर आप कोई कंपनी बना के काम करते हो, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी आप बना लेते हैं, तो प्राइवेट लिमिटेड का taxation अलग है, वहाँ पे थर्टी परसेंट से कम में आपका काम हो जाता है, तो वहाँ पे आप कम Tax देते हो कंपैरेटिवली। बट अब जब आप बिजनेस Income शो करते हो, आपका कोई बिजनेस है, तो बिजनेस Income का फायदा क्या होता है? अब आपने इस एग्जाम्पल के हिसाब से देखते हैं कि किसी को मान लेते हैं ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर आपने ऑप्शंस के अंदर ट्रेड किया और आपका एक लाख रुपए का प्रॉफिट हो गया, ये प्रॉफिट है, ठीक है, हमने एक लाख रुपए का प्रॉफिट कंसीडर कर लिया कि हमारा एक लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है। अब एक लाख रुपए के प्रॉफिट पे आप टेन लाख से ऊपर के स्लैब में आते हो, मैं मान लेता हूं आप कहोगे थर्टी परसेंट का Tax देना है। The answer is no.
आपको थर्टी परसेंट यहाँ पे आप लगा रहे हो कि तीस हज़ार रुपये हो गया, बट ये आंसर गलत है, तीस हज़ार रुपये का Tax नहीं लगेगा, क्योंकि ये आपकी अभी जो आपकी Income आई है, this is not a net profit, ये Income है। प्रॉफिट कब होगा? माइनस। आप एक ऑफिस में बैठ के ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो, उस ऑफिस का लेट से आप रेंट देते हो, आप रेंट देते हो दस हज़ार रुपये, वो दस हज़ार रुपये आपका माइनस हो जाएगा। अब मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ईयरली Income है तो कंपेयर कर सकते हो, ये आपकी एक बार की Income हुई, हो सकता है आपकी साल की ऑप्शन ट्रेडिंग से बीस लाख की Income हो गई और आपने रेंट पे करा दो लाख रुपए रेंट पे कर दिया, whatever you have paid, तो वो आपका माइनस हो जाएगा। मैं एग्जांपल आपको इस तरीके से दे रहा हूँ। तो आपने जो भी रेंट पे किया आपने वो माइनस कर दिया। आपके कुछ एम्प्लॉयज हैं, आप सैलरी पे करते हो, आप सैलरी पे करते हो वो भी माइनस होगा। आपने कंप्यूटर खरीदे, आपने मोबाइल्स खरीदे, आपने काम करने के लिए, वो सब भी आपका एक्सपेंस जो है वो माइनस होगा। तो जो भी आप बिजनेस कर रहे हो उसमें जो भी एक्सपेंसेस आपके हो रहे हैं वो आपके बिजनेस Income में से माइनस होता है, एंड जो आपका नेट प्रॉफिट आता है आप हमेशा Tax अपने नेट प्रॉफिट पे देते हो। सो, ये आपको समझना जरूरी है कि अगर आप काम कर रहे हो, आप ट्रेड कर रहे हो, तो आपका बिजनेस है वो, आप उसे अपना एक प्रोप्राइटरशिप फर्म रजिस्टर करा के भी कर सकते हो, प्राइवेट लिमिटेड बना के भी कर सकते हो, that's your choice. And जब आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो तो बिजनेस में नेट प्रॉफिट पे आपका Tax लगेगा, right. So as you are learning a lot, तो Tax के बारे में आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी डेफिनेटली। देखिए, अगर आप share market में इंटरेस्टेड हैं तो definitely you can open your trading account. अगर आप अभी तक ट्रेड नहीं करते तो आप ट्रेड कर सकते हो, अपने डीमैट अकाउंट एंड ट्रेडिंग अकाउंट आपको मिल जाता है। So there are many many leading brokers. अगर हम बात करें क्रिप्टो मार्केट के अंदर तो आप किसी अच्छे एक्सचेंज के ऊपर, अ, इन्वेस्ट कर सकते हो, ट्रेड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल CoinDCX। आपके हो सकता है जो मेजर सवाल हो उनके मैंने जवाब देने की कोशिश करी है इस वीडियो के अंदर। There can be other questions as well. So कुछ क्वेश्चंस हैं जो मेरे पास आए थे, मैं उनके जवाब दे देता हूँ। कुछ लोग कहते हैं सर क्रिप्टो के ऊपर जब कोई लॉ ही नहीं है, क्रिप्टो अभी गवर्नमेंट ने बोला ही नहीं इसके बारे में, कोई भी लॉ नहीं आया है, तो अगर हमें किसी ने bitcoin भेज दिया या इथीरियम भेज दिया या कोई भी आपको कहीं से कोई भी कॉइन आ जाता है, तो अब गवर्नमेंट को इसके बारे में नहीं पता लगता, जो आपको पता है एज ऑफ नाउ कि गवर्नमेंट इसे ट्रैक नहीं करती। तो अगर हमने इसे छुपा लिया तो किसी को कुछ नहीं पता लगेगा, चांसेस हैं कि किसी को कुछ नहीं पता लगे। बट अगर पता लग गया तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि income tax वाले जब आगे चेक करते हैं तो वो सब कुछ चेक कर सकते हैं और वो आप पे आपके Tax के ऊपर 300% तक पेनल्टी लगा सकते हैं। तो आपने जो कमाया वो सब कुछ जा सकता है, तो छुपाने की ज़रूरत नहीं है। सो आप अच्छी बात है कि Tax पे कर दें तो बेटर रहेगा, ठीक है। सिमिलरली शेयर्स के अंदर भी लोगों को पता नहीं होता। एक सवाल शेयर्स के ऊपर मेरे पास आया था कि अगर आपने एक शेयर खरीदा हुआ है, एग्जाम्पल आपने, मैं एग्जाम्पल लेकर, अ, चल लेता हूँ, आपने आईटीसी का एक शेयर खरीद लिया। अब आपने वो शेयर्स खरीदा है, आपने डेढ़ सौ रुपये के रेट पे वो शेयर खरीदा था, अब मान के चलते हैं कि वो ढाई सौ रुपये हो गया।
अब यहाँ पे आपको लगता है कि आपको कैपिटल गेन Tax देना पड़ेगा। आपको देना तब है जब आप इन शेयर्स को बेचोगे। अगर आपने बेचा नहीं तो Tax नहीं लगेगा। सेम गोज फॉर क्रिप्टो। अगर आपने कोई कॉइन खरीदा, कोई आपने शेयर खरीदा एंड आपने उसे सेल नहीं किया है तो आपको Tax नहीं देना होता। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, एग्जाम्पल के लिए किसी ने किसी कॉइन के अंदर इन्वेस्ट किया था एक लाख रुपए, तो ये तो आपने अपनी कैपिटल इन्वेस्ट कर दी। अब वो एक लाख रुपए एग्जाम्पल के लिए एक करोड़ रुपए हो गया। सो अगर वो एक करोड़ रुपए हो गया तो आपका सवाल आ सकता है कि भैया निन्यानवे लाख का प्रॉफिट हुआ है, इस निन्यानवे लाख रुपए पे Tax लगेगा। द आंसर इज ये तब तक नहीं लगेगा जब तक आप इसे बेचोगे नहीं। अगर आपने बेच दिया, आपने मान लीजिए ये आपकी इन्वेस्टमेंट bitcoin में थी और आपने bitcoin को बेच के आपने फिर डॉज कॉइन खरीद लिया, तो अब आपका Tax लग जाएगा। अगर आपने यहां पे सेल कर दिया और वो आपने बैंक में पैसा नहीं लिया, मान लेते हैं आपने CoinDCX पे ही आपने कोई कॉइन खरीदा था, वो बढ़ गया, आपने उसे बेच दिया, उसके बाद कोई और कॉइन में उसे एक्सचेंज करा लिया, तो आपको Tax देना पड़ेगा। वो आपके अकाउंट में पैसा नहीं भी आया, आपके वॉलेट में ही है, एक्सचेंज के वॉलेट में ही है, आपके डीमैट अकाउंट में ही है, आपने सेल कर दिया, आपको Tax लगेगा। अब अगर आपको ये लगता है कि भैया आ, कुछ लोगों के सवाल होता है ऐसे, दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, तो मैं ट्राई कर रहा हूँ कि सबके जवाब दे दूं कि कोई ऐसा सोचता है कि भैया मैंने इन्वेस्टमेंट करी थी, आपने किसी शेयर में दस लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करी और वो दस करोड़ रुपए का हो गया, तो अब आप उसे Tax कैसे दोगे जब तक आप उसे बेचोगे नहीं। ये बिल्कुल उस तरीके से भी जाता है, आप जिस घर में रह रहे हो, किसी टाइम पे आपके पेरेंट्स ने वो घर एक करोड़ में खरीदा होगा, आज वो दस करोड़ का हो गया, तो नौ करोड़ पे Tax थोड़ी देंगे, जब उस घर को बेचेंगे तब Tax देंगे। तो होल्ड करने पे Tax नहीं है, ठीक है, hold is gold. Anyways, so there can be a lot of questions यार, एक नहीं है, बहुत सारे सवाल हैं, आप कमेंट्स में पूछिए, मैं ट्राई करूंगा एक एक करके उनके जवाब देने का। And we can make more videos if you want. So अभी आपको आईटीआर भरने का टाइम आ गया आपका, तो Tax सेविंग के ऊपर if you want the videos, I can definitely make videos on tax saving also, आप पूछ सकते हैं। सो ना सिर्फ there is income tax, there is GST also. So बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं इसके ऊपर पूरे दिन बात कर सकता हूँ, बट शायद आज के लिए इतना काफ़ी है। So will see you in the next video. If you have some questions ask in the comments. You can share this video अगर आपको लगता है, अ, ये इन्फॉर्मेशन और लोगों के लिए भी नेसेसरी है, ज़रूरी है, तो इस वीडियो को शेयर कीजिए। इस चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए एंड फेसबुक पे देख रहे हैं फॉलो कीजिए, क्योंकि आप ऐसी एक भी वीडियो शायद आगे मिस नहीं करना चाहते होंगे। So just subscribe and click on the bell icon. I will see you in the next video. Till that time you go self made.